Hey everyone, welcome back to my channel, myself Priyanka. So इस वीडियो में गाइज हम ऐसे जर्नलिज्म के 15 क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं जो अधिकतर हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि कॉमन क्वेश्चंस हैं जर्नलिज्म के, जो आप कोई भी एंट्रेंस दो उसमें कहीं ना कहीं ये पूछ ही लिए जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको मेरी सारी वीडियोज़ का अपडेट मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि who is known as आदि पत्रकार। आदि पत्रकार किसे कहा जाता था? Your options are Maharshi Durvasa, Maharshi Narad, Indra या विश्वामित्र। इसका करेक्ट आंसर है महर्षि नारद। नारद के बारे में आपने अगर पहले सुना है तो वो हमेशा क्या करते थे, इधर से उसकी खबर लेकर उसको देते थे, उसकी खबर लेकर इसको देते थे, तो उनका एक तरीके से पत्रकार का काम करते थे, इसलिए उन्हें आदि पत्रकार की उपाधि से दी गई है उन्हें। Next question is Siraj ul Akhbar ये किसने शुरू किया था? Options Chhatrapati Shivaji, second Nana Phadnavis, Bahadur Shah Zafar और शेरशाह सूरी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is Bahadur Shah Zafar. Option number C Bahadur Shah Zafar जो है करेक्ट ऑप्शन है। सिराज उल अखबार जो है बहादुर शाह जफर ने स्टार्ट किया था। Third question, Acta Diurna was started by Julius Caesar in the year. जो एक्टा डायना था ये एक न्यूज़, एक तरीके से उनका न्यूज़पेपर था, तो ये जूलियस सीजर ने स्टार्ट किया था कौन से बीसी में? बीसी में स्टार्ट किया गया था, क्योंकि जूलियस, जूलियस सीजर की आपने टेंथ में या ट्वेल्थ में पढ़ी होगी उनका प्ले वगैरह, तो उन्होंने ये एक स्टार्ट किया था एक्टा डायना, और ये उन्होंने स्टार्ट किया था in the year sixty BC, sixty BC में से स्टार्ट किया गया था। First British daily newspaper was, your options are Weekly News, London Gazette, Courant, Oxford Gazette. तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is Courant. जो फर्स्ट ब्रिटिश का डेली न्यूज़पेपर था जो डेली पब्लिश होता था हुआ, हुआ था sorry, that was Courant. Courant newspaper was the first daily British newspaper. Out of all which was not published from Britain. Britain से इन चार न्यूज़पेपर्स में से कौन सा नहीं पब्लिश होता था? Politiken, the Sunday Times, the Guardian, the Manchester Guardian. तो करेक्ट आंसर है आपका the Sunday Times. The Sunday Times जो है वो आपका ब्रिटेन से पब्लिश नहीं होता था। Next question is the first English newspaper was published in India in the year 1550, 1826, 1785 या 1780। तो the correct answer is 1780। तो 1780 में जो है हमारा फर्स्ट इंग्लिश न्यूज़पेपर इंडिया में पब्लिश हुआ था।
सेवेंथ क्वेश्चन है, India's first English newspaper Hicky Gazette was published from. तो उसका जो करेक्ट आंसर है that is from Kolkata. Kolkata से जो है हमारा first English newspaper Hicky Gazette जो है पब्लिश किया गया था। Eighth question, Raja Ram Mohan Roy Bangdoot newspaper. Raja Ram Mohan Roy ने ये बंगदूत न्यूज़पेपर फारसी लैंग्वेज में स्टार्ट किया था। तो कौन सी लैंग्वेज में स्टार्ट किया था ये? फारसी लैंग्वेज में, और उसके बाद ये सारी ही जो है लैंग्वेजेस में आने लगा था। तो इसका चार ऑप्शन है आपके, बंगाली, फारसी, इंग्लिश एंड हिंदी। तो ये इसका करेक्ट आंसर है ऑल ऑफ द अबव। तो ये सभी लैंग्वेजेस में बाद में पब्लिश हो गया था। नाइन्थ क्वेश्चन है, India's first Hindi newspaper was. Options Samachar Darpan, Banaras newspaper, India Gazette या उदंत मार्तंड। तो करेक्ट आंसर है इसका उदंत मार्तंड। उदंत मार्तंड जो है वो फर्स्ट हिंदी न्यूज़पेपर है हमारे इंडिया का। First Hindi newspaper Udant Martand was started by, ये किसने स्टार्ट किया था? के एम पनिकर, जवाहरलाल नेहरू, जुगल किशोर या महात्मा गांधी। तो it was started by Jugal Kishore, option number C Jugal Kishore ने इसे स्टार्ट किया था। Your next question, on 2 April 1795 which newspaper was published without any government license? बिना गवर्नमेंट लाइसेंस के 1795 में कौन सा न्यूज़पेपर पब्लिश कर लिया गया था? तो that was, आपके ऑप्शंस है Indian World, Indian Herald, Bengal Journal या मद्रास गैजेट। तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is Bengal journal. तो ये न्यूज़पेपर जो है बिना लाइसेंस के ही पब्लिश कर दिया गया था। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, Saraswati news magazine was started by. Options are Jaishankar Prasad, Maithili Sharan Gupt, Mahavir Prasad Dwivedi या भारतेंदु हरीशचंद्र। सरस्वती पत्रिका थी तो इन्होंने इसे किसने स्टार्ट किया था? ये स्टार्ट की गई थी महावीर प्रसाद द्विवेदी के द्वारा। थर्टींथ क्वेश्चन है, who was the editor of English newspaper National Herald? जो नेशनल हेराल्ड न्यूज़पेपर था उसके एडिटर कौन थे? तो ऑप्शंस are Motilal Nehru, Jawaharlal Nehru, Mahatma Gandhi या जुगल किशोर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru ने, नेहरू जो है नेशनल हेराल्ड के एडिटर थे। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, in which language first newspaper was published in India? हमारे इंडिया में पहला जो न्यूज़पेपर छपा था वो कौन सी लैंग्वेज में पब्लिश हुआ था? हिंदी में, इंग्लिश में, बंगाली में या मलयालम में? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is option number C, English. ये इंग्लिश में हमारा पहला न्यूज़पेपर जो है पब्लिश किया गया था।
The Asian Age was founded by, तो एशियन एज जो न्यूज़पेपर था वो किसने फाउंड किया था? Options are the Jaideep Bose, John Clarke, M J Akbar, Mister Bolt. तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is M J Akbar. M J Akbar ने जो है द एशियन एज नाम का जो न्यूज़पेपर है वो फाउंड किया था। तो ये 15 क्वेश्चंस आपके पूरे हो गए। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस हम अगली वीडियो में भी कवर करेंगे। और प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और ताकि लोग भी हमसे जुड़ सकें। Thank you so much.